अज हम वेरी इंपोर्टेंट एंड अप दे आनलेसिस करेंगे उसके साथ साथ हमने कुछ प्राइम प्रीमियम चैनल पे पोस्ट किया था पैटन्स उसको भी देखेंगे जो भी ट्रेडिंग है आपके रिसकी साथ से कीजिए एजुकिशनल परपस है वी आर नॉट से भी रिजिस्टर्ड आज मॉर्निक बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों सिप्यार के अंदर ओपनिंग हुए है तो कोई ट्रेडर को ऐसा लगता है कि हमेशा ग्याप डाउन हो अब यहां पर देखिए फ्लाट ओपन होने के बाद मार्केट जो है नीचे वीकली सिप्यार का सपोर्ट था और निफ्टी तो ओपन ही हुआ था दोनों के बीच में तो ऐसे दिन जो नाइन ट्वेंटी स्ट्राटेजी है देखो यहां पर भी फेल हो गई नीचे और ऊपर भी फेल हो गई तो दोनों साइड यह फेल हो गई तो क्यों होता है देखो अगर वीकली सिप्यार के अंदर है तो पक्का समझ लेना एक ट्रयाप एरिया है एक्सेप्ट आपको एकाद दो बार यह तोड़के चला जाएगा तो उस दिन आम तो दिन भर अच्छा पार्टिन बना ना तो भी वह ट्रेड नहीं ले पाए क्यों क्योंकि मॉर्णिंग में इतना फ्रस्ट्रेशन हो जाता है 2 लॉश होने के बाचूत भी वह त्रेड नहीं ले पाते हैं तो यह गलती का फल जो है, दो साइट देखने के मिलता है, फर्स जो है, वो आपका रियल लॉस होता है, दूसरा लॉस होता है, अपोर्चिनिटी लॉस, तो आपको यह CPR, वीकली CPR थोड़ा सा इंस्टॉल कर ले, आयन द्रॉ कर ले, फ्री है, फ्री आवेलेबल है, हमारे मुट्रल कैंडल हुआ था, फर्स पांच मिनट के कैंडल, और निफ्टी जो है, बीरिष दिखाई दे रहा था, लेकिन हमने यहां तक कुछ नहीं बोला था, प्रीमियम चैनल में, जस्ट सिंप्ली हमने पोस्ट कर दिया था, कि मॉर्निंग में वीकली CPR के अंदर ओपन हु जब CPR के बाहर आ जाए, तो CPR breakout pattern ट्रेड करें, तो इसको देखके हमारे कुछ ट्रेडर ने प्रॉफिट किया है, वो भी हम दिखा देंगे, उसके बाद जो हमने बोल दिया था है, निफ्टी और बैंक ट्रेंट शुरू हो गया है, तो निफ्टी में ट्रेड लेने के लिए फॉर्स्ट डाउन ट्रेंड का सिगनल दिया था हमने दस बजे, तो दस बजे यहां पे हमने एक छोटा सा ट्रेड भी दिया था, और प्रॉफिट बुक भी इमेडियेटली यहां पे टारगेट भी हमने दे दिया था, तो ऐसे जब भी high probability pattern बनता है, तो हम शेर कते हैं, क्य आसानी होती है, तो इसके लिए हम आपको trend दर्शाते है, तो live market में educational purpose है, कि आप उस pattern को identify करे, और उससे देखे, यह एक साल का नहीं, यह पांच आगे आने वाले, चार पाल साल का condition बिल्ड हो रहा है, आपका live market में pattern identify करके, एक student ने हमें यह भी question पूचाता है, कि 180 reversal pattern है क्य देखो, यह location गलत है, weekly CPR नीचे है, daily CPR उपर है, 200 moving average से नीचे, 20 moving average से नीचे, अगर bullish pattern बना रहा है, तो यहाँ पे trap हो सकता है, तो हमने उनको बोल दिया था कि थोड़ा रुको, और यहाँ पे थोड़ा अच्छी तरह से trade होने दो, तो आप यहाँ पे भी देख सकते है, हमन student को बोल दिया था, तो trap zone में है, तो उनको trade नहीं करना है, तो बाद में उन्होंने trade करके लगबग, शुरू में उन्होंने यहाँ पे premium channel join किया, सर्बोतारें trap area, trap zone में trade कैसे करे, तो यहाँ पे उन्होंने एक CPR breakout के बाद profit किया है, 855, देखो, यह profit को कम मत समझना, यह जो 8 55, कुछ student बड़ा भी कमाते है, जैसे कि यह student है, 15,000 का profit है, थोड़ा experience, mentorship student है, तो यह expert है, काल उन्होंने 8,900 का भी profit किया था, तो एक राहूल है, वो तो 22,000 कमाया आज, end of the day, तो mentorship का क्या फाइदा होता है, देखो, हमने यहाँ पे पहले सुबह उन्होंने 15,000 कमाया, 15,000 क के बाद, उन्होंको मैंने दूसरा target दे भिया कि, only 3 trade करना है, and maximum stop loss लोग है, 6000 करना है, तो उसको वो follow किये, discipline के साथ trade किये, तो उनका 22,000 बन गया, और end of the day, it's done for the day, इसका मतलब इसके बाद 12 बजे के बाद, कुछ trade नहीं करना है, कुछ नए trader है, नए trader, जो beginning, beginner है, जो profitable trading strategies कर चुके है, तो उनको एक morning trade यहाँ पे दिखा, और 1200 रुपई का profit कमाया, तो यह student को result क्यों आ रहा है, क्योंकि उनको pattern identify करना आसान हो रहा है, time पे entry and exit with profit booking stop loss के साथ, वो trade कर रहा है, तो यहाँ पे, जब bank nifty है, निफ्ती यहाँ पे नीचे आ गया था, 180 reversal pattern, तो यहाँ पे मैंने एक और एक trade दे दिया था, दूसरे candle में, ओके, यहाँ पे एक trade दिया, और उसके पाथ target क्या दिया, yes one, ओके, so 17,961 का target मैंने दे दिया था, तो यहाँ पे क्यों दिया था, क्योंकि यह CPA से नीचे आ गया था, and pattern भी एक bearish pattern बनाया था, कल से अगर आप देखते है, bank n के निफ्टी को, तो दो दिन से कल से मारत मार्केट एक नीचे downtrend दशा रहा है, और आज weekly CPR भी है, तो breakout दे दिया है, तो weekly CPR breakout याने कि बड़ा लंबा जाएगा, लेकिन आज weekly expiry था, आज ही जाएगा, इसा fix नहीं रहता है, कल भी जा सकता है, okay, तो market नहीं, यहाँ पे target downtrend का बताया था, वह भी हम दिखा देंगे, यहाँ पे देखिए, निफ्टी downtrend है, clear cut, okay, तो निफ्टी downtrend है, हमने clear cut बोल दिया था, और वहाँ पे आपको, जब downtrend है, बोला था, तो वहाँ पे आपको put buy करना था, और उसके पाद मैंने target बीड दे दिया 17961 का, जो कि immediately 5-10 minute के बाद हिट हो गया, कितने बज़े, 12-25 minute को target हिट हो गया, तो यह कुछ profit हो गया था, वह भी हमने यहाँ पे share कर दिया है, तो यह downtrend है, तो यह जब आप pattern identify करना सीख लेते हो, तो आयाँ ए ट्रेड, trap zone में कुछ trade नहीं करना है, बाद में कुछ बले चाहिए trade करो, नीचे आ रहा है trade करो, यहाँ पे शुरू में, morning में, जो यहाँ पे बचता है, तो यह बाद में profitable trader, trade जो बनता है, setup, proper setup ले सकता है, तो इसके लिए आपको premium channel join करना है, तो यह immediately link है, mentorship program join करे, ताकि आपको दोनों सीख पा आप बता सकते हो, जो भी आपकी question है, chat box में लिखिए, मैं उसका जरूर अंसर देता है, thank you, मिलते हैं अगले वीडियो,